Hello everyone, welcome to the PCMB digital Gurukul channel. इस वीडियो में हम टेंथ क्लास दसवीं की इंग्लिश की worksheet 75 75 करेंगे, जिसकी डेट है 21 जनवरी यानी ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जैन। इसमें हम रिपोर्टेड स्पीच के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम क्या करेंगे, डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करेंगे। उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आपकी कोई भी वर्कशीट मिस ना हो। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो सुशीला और उसके फ्रेंड के बीच में यहाँ पे बातें चल रही हैं। जो सुशीला है अभी अभी शिमला से घूम के आई है और उसका जो फ्रेंड है वो उसे पूछ रहा है कि आपने वहाँ पे क्या क्या देखा, एंजॉय किया या नहीं किया। ठीक है, पहले हम देख लेते हैं डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच होते क्या हैं। डायरेक्ट स्पीच में हम जब कोई भी बात करते हैं तो इन्वर्टेड कोमा के बीच में हम लिखते हैं। डायरेक्ट में क्या होता है कि मैंने कुछ बोली, जिसको कहा वो बिल्कुल मेरे सामने खड़ा है, तो ये तो हो गया डायरेक्ट। इनडायरेक्ट में हमारे इन्वर्टेड कोमाज नहीं आते। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट पर्सन है, किसी एक आदमी ने दूसरे इंसान को कुछ कहा और वही बात दूसरा इंसान जाके तीसरे इंसान को बता रहा है, तो पहले की बात तीसरे तक कैसे पहुंची, इनडायरेक्ट पहुंची। अगर फर्स्ट पर्सन तीसरे को सीधा बताता तो ये डायरेक्ट हो जाता, लेकिन फर्स्ट पर्सन ने पहले सेकंड को बताया और सेकंड ने फिर थर्ड को बताया, तो ये हमारा इनडायरेक्ट स्पीच हो गया। तो इसके कुछ रूल्स होते हैं जो इसको सोल्व करने के लिए हम हेल्प करेंगे हमारी इस एक्सरसाइज को। तो सबसे पहले देखो फ्रेंड क्या कहता है, Sushila did you enjoy your holiday in Shimla. तो फ्रेंड पूछता है सुशीला क्या तुमने जो है शिमला में हॉलीडे अपने एंजॉय किए? तो सुशीला ने क्या जवाब दिया, वेल not much, नहीं ज़्यादा नहीं, because it was very cold there, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड थी। तो फ्रेंड फिर से पूछता है which places did you see there, तो कौन कौन से प्लेस, कौन सी कौन सी जगह तुमने वहाँ पे देखी। I saw many interesting places there, मैंने बहुत सारी इंटरेस्टिंग जो है प्लेस वहाँ पे देखे। तो इसी के बेस पे हमारे जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच यहाँ पे कन्वर्ट करने हैं तो करते हैं। तो first fill in the blank है राजन आज सुशीला। तो राजन ने क्या पूछा था, अगर हम डायरेक्ट बात करें तो डायरेक्ट पूछी, पूछा Sushila did you enjoy your holiday in Shimla. देखो क्वेश्चन मार्क आया है, ठीक है, तो क्वेश्चन मार्क आया है। अगर हम इसका इनडायरेक्ट पूछें तो यहाँ पे रजन पूछा, रजन आज सुशीला, क्या पूछा, if, question mark है तो दैट तो आएगा नहीं, आएगा इफ, ठीक है। तो अगर हमारा फर्स्ट ऑप्शन देखें तो इफ वाले ऑप्शन हमारे पास अगर यहाँ पे देखें तो दो हैं, या तो ए आंसर होगा या डी होगा। अब इन दोनों में से कौन सा होगा, देखो यहाँ पे हमारा did you enjoy past simple है और हमारे जो रिपोर्टेड स्पीच है डायरेक्ट से इनडायरेक्ट करते हुए पास्ट सिंपल हमारा पास्ट परफेक्ट में जो है कन्वर्ट हो जाता है, तो हमारा पास्ट परफेक्ट में यूज होता है हैड। तो हमारा आंसर देखते हैं, अगर आंसर हम देखें तो क्या होगा, रजन आ सुशीला दैट नहीं आएगा, इफ आएगा, if did you enjoy your holiday in Shimla, if she had enjoyed her holiday in Shimla.
तो ये आंसर हमारा कहाँ पे है? If she had, had इसमें है ना, enjoyed her holiday in Shimla, तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा डी। उसका सेकंड ब्लैंक कहाँ है? सुशीला रिप्लाइड रंजन, सुशीला ने रिप्लाई किया, she did not enjoy much, it was very cold. तो रजन दोबारा पूछता, आस्क्ड सुशीला अबाउट, तो किसके बारे में पूछा? रजन आस्क्ड सुशीला अबाउट, किसके बारे में, कौन कौन से प्लेस उसने विजिट किए। तो देखो पहला सबसे आसान तरीका क्या है कि आप टेंस को देख लो, यहाँ पे डिड है ना, तो आंसर जो इसका इनडायरेक्ट होगा उसमें पास्ट, ये हमारा पास्ट सिंपल, और ये कन्वर्ट किस में हो जाएगा? पास्ट परफेक्ट में। और पास्ट परफेक्ट में हमारे पास हेड आता है, तो पहले तो हमारे आंसर में यही देख लो कि हेड कहाँ कहाँ पे है। तो यहाँ पे हेड है और यहाँ पे हेड है, इन दो जगह पे हेड है। अब इन दोनों में से कौन सा आएगा? देखो अबाउट आ गया ना, अबाउट के साथ दैट लगाने की जरूरत नहीं है, तो बी भी नहीं होगा, तो हमारा आंसर होगा C. Rajan asked Sushila about places which she had seen there, तो सेकंड का आंसर हो जाएगा हमारा सी। उसके बाद है सुशीला रिप्लाइड, सुशीला ने क्या रिप्लाई किया? फिर से हमारा रिप्लाई देखते हैं डायरेक्ट स्पीच में, I saw many interesting places, saw यानी फिर से पास्ट सिंपल हमें यहाँ पर दिया गया है, तो पास्ट सिंपल हमें पता है किस में कन्वर्ट होगा, पास्ट परफेक्ट में। और दूसरी बात यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है, सीधा सीधा वो आंसर कर रही है, तो इफ तो यूज होगा नहीं। तो पहले हम पास्ट परफेक्ट यानी हेड देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ है। दैट सी शो ये भी नहीं होगा, सी हैड ये हो सकता है, सी हैड ये हो सकता है, सी सो ये नहीं हो सकता, या तो बी है या सी है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है, वो सिंपल बात बता रही है। क्वेश्चन होता तो इफ आ जाता, लेकिन सिंपल बता रही है तो दैट आएगा। दैट है हमारा बी में, तो आंसर होगा that she had seen many interesting places there, तो थर्ड का आंसर हो जाएगा बी। तो ये थी हमारी टेंथ की इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 75 21 जनवरी की। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, अदरवाइज वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching the video.